नमस्कार दोस्तों मैं आज़े सिंग्यादर आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल एसलेपियस दा गोडोग मेडिशन में दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक ऐसा प्रोडेक्ट हमारी कमपणी एसलेपियस वैलनेस प्राइविट लिमिटेड कम क्लोरोडोग बहुत छे लोगों मेरे में मैसेज कि आता है कि सब्सक्राइब कर दें गंटे के निशान पर जरूर क्लिक करें इससे फायर दें होगा कि मैं जो वीडियो लेक्या हूंगा उसका लेटाइस नोटिफिकिशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा तो दो मैं क्लोरोडोग की उपर उपर की इंफ्वार्मेशन बता लेता हूं कि क्या हो रहें किस परकार से किन किन विमार्यों पर काम करता है कि दोस्तों को अंब आपको बता हमारे इस को दोमें कलोरो फिल और वीडिरास यह दौनों परकार की जड़िकिए इसमें डिली हुई है यानि क्लोरो फिल और वीट ग्रास आपको बिल जाएंगी जो क्लोरो फिल और वीट ग्रास पर फ़िक्व पर हमारी जो कंपनी है यहां अरो प्रकार के सामने लेखे आए दोस्तों एक प्रकार का पोद पोदा होता है एक प्रकार का इसमें पर घ्राइब है और यानि इस पोदे की जड़ 130 फिट के गहाई तक जाकर के वहां पे मिनरल्स एंड पोश्क तत्वर शोकती है जिसके दोबारा पीलिया गढिया ऐड अलसर जैसी अनेकों प्रकारिक बिमारी और अत्याम काम करता है यह सरीर के इंदर सारीक उर्जा उतपन करता है इस पूर्थी गाजर और अपने शंत्रह रोताал को संत्रह भुता जी हां दोस्तों अपना गाचर और संत्रा से ज्यादा विटामिनिस में होती है और एनीमिया तक खून की कमी को यह दूर करता है इसके अलावा हमारे यह प्रोडेक्ट डायविटिक प्रोडेक्ट तो क्या हमारे वीटिग्रास है डायविटिग और हाइबर्ड प्रेसर वाली कि लिए लोग बाहर जाते हैं विद्धेसों में जाते हैं अपना ईलाज करवाने के लिए और बहुत ही जादा रुप्यह वहां पर वैस्ट करते हैं अपना सारह दूता अच्छे से फायदा नहीं होता तो दोस्तों बोड़ना चाओंगा कि अगर आपकी निगामे आपकी तो उसको हमारे प्रोडेक्ट करेंड अपने वीट ग्रास के बारे में आपको बताता हूं हमारे अपनी इसके अलावा फेपड़ों में इनिफेक्शन हो गया उख वेपड़ों में पान आपके खराब हो चुके हो तो फेड़न अगर ढने किडिने खराब उसमें आप हमारे तॉक्षिन होते ना उन सब begitu पो आपको बता ही दिया तो दोस्तों जैसे देखा होगा कि हमारा प्रोडेक्ट अब मैं आपको इसकी हर एक जड़ी बूटी को लेके एक-एक बारे में बता हुआ कि किस-किस परकार से किन-किन विमारे पर काम करता है तो यहां वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और लगबग यहां सभी परकार विमारे पर काम कर ले लेना है तो दोस्तों बिना समय गवाएं शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसा کہ आप देख रहे हो मैं आपको अन्बोक्सिंग करने से पहले एक बात पाल चाहूं गा कि वीडियो को आ लास्ट तक देखें जिए हां दोस्तो लास्ट देखें वीडियो को तभी आपको आपक कईपल दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हो आपको हमारे बदेक्ट इस परकार के दिजए देगा और प्रोक्ता कीरेट्ट्रा 박ञ nobody व्हसमारों को हमारा जिएंस बेख दुस्तों अर्व कि दम कर दो दिएंस मुझा एक लured बड़ा मैं तो आपको हर वीडियम बताता हूं कि हमारे जो प्रोडेक्ट हैं वो प्रेग्नेट उमेंस को नहीं देने हैं इसके लिए आप खासकर इस बात का ध्यान रखें और जब आप कभी इस प्रोडेक्ट का यूज करते हो तो सबसे पहले बोटल को खोलने से पहले अच्छी तर प्रोडोग और अब मैं आपको बताऊंगा कि हमारे यह प्रोडेक्ट किस परकार से किन-किन बिमारियों पर काम करता है दोस्तों मैं बता दू आपको मैंने आपको इसमें बताया है क्लोरोफिल को हम खाद पिता बोलते हैं यानि आल फूड ओफादर यानि खाद पिता बो हुआ है दोस्तों वीट ग्रास है जो एक टोटल एंजाइम होते हैं वीट ग्रास में और यह हमारे हार्मोन के एंजाइम को एक्टिवेट करने का काम करता है इसके अलावा आपको बता दो हार्मोन किस-किस एंजाइम में हमारे प्रोडेट काम करता है वीट ग्रास जो किस-कि अंदर डला हुआ है जिसे आप अशु बड़ा बोल सकते हैं हमारे यह क्लोरोफिल में मैंगनिसियम सेंट्रिलाइज कंटेंट होते हैं जो फास्ट एंड एलर्जी फास्ट एंड एनर्जी प्रोवाइडर होते हैं दोस्तों और मैं आपको पता दू हमारे इस प्रोडेक्ट म विमारी पर काम करता है आप इसे लगबग हर प्रोडेक्ट के साथ दे सकते हो और बैस्ट के लिए आप मैं तो यह बोलना चाहंगा कि आप का यूज कीजिए दोस्तों जैसा कि आपने देखा मैंने की क्लोरोडोग की अन्बोक्सिंग बताए आपको उसके कंटेंस के बारे जैसे बयानक से बयानक विमारी वो उन्हें सब पर हमारे प्रोडेक्ट काम कर लेता है अब मैं आपको बताऊंगा कि हमारा यह प्रोडेक्ट क्लोरोडो कैसे लेना है दोस्तों आप इसको खाली पेट लेना है आपको 5-10 साल के बच्चों के लिए आपको यह लेना है पसंद आया होगा अगर आपको यह पसंद आया तो आप इसको जबादा से चींट करें से करने से पाइद आपके पास वाले ऐसके अखर पास पीडाओं में इस कैंसर जैसी प्रोडुयक्ट के बारें से जूझ रहे हैं द्वारा निजात पास सकते हैं दोस्तों अगर आप हमसे यह प्रोटेक्ट मगवाना चाहते हैं तो मैं मेरे कॉंटेक्ट नमबर डिस्क्रेक्शन बोक्स में डाल दूंगा आप मुझको वहां से चेक आउट कर सकते हो क्या धर की दू हाट